आगए कोरोना की बड़ाई थोड़ी देर भक्षोधी करेंगे फिर ये मेरा भाई मुझे सिक्रट दिला कर देगा फिर भक्षोधी करते हैं घर चली जाओगे खाना खाओगे सो जाओगे तुम्हारी ये चूत्या बात है तुम्हारी ये मुरक्ता एक दिन इस देश के लोगों की मोद का तमासा ऐसे ही देखेगी कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें कुछ नहीं लोकडाउन से तुम्हें कोई फरक बढ़ने वारा नहीं है भीड में चलने की आथ पड़ी है तुमको चुगली करने की आथ पड़ी है तुमको पहले छंडा उठा के चुनाव की बाते करते थे पर सट्टा लगाने के लिए आईपल की बाते और अब इस कोरोना वाइरस की मीडिया वाले चिला कर बोलने है बाहर मत जाओ लेकिं तुम्हें बार जाना है मरो सब मरो इटली का परदान मंत्री हमें देखता होगा तो उसे शर्माती होगी सोचा होगा इंडिया वाले हमसे कुछ सीखेंगे लेकिन हम क्यों सीखें क्या होगा अरे कोरोना वारस तो है चोटी जी बात है हमको कैसे हो सकता है रासन भर लेता हो फिर नहीं मिलेगा तारू तो नहीं मिली तो मेरा क्या होगा सीखेंट खतम हो गई यह बहर जाना है मोदी साब कोरोना वारस की चेन तोरना चाहते हैं भारत बंतर के लोकडाउन करके कोरोना वारस खतम करना चाहते हैं को समझाओं की बात को सब साले अंपर्ड जिंदा लासे किसे जगाएंगे वह मै लिए काम कर रहें लेकिन तुम्हें क्या फरक पड़ेगा यह पिस्टू जैसा वारस कोविड-19 आने वाले कल में शायद अपने आपको हिंदुस्तान में कहीं धूर नहीं पालगा एक बात भूल रहा है अगर पूरा हिंदुस्तान एक साथ खड़ा हो जाये तो तुझे एक म दार्ती नहीं है यहां पर वारस फ्रण अबहुत आसान है मैं हिंदु मैं मुसल्मान मैं सिक मैं शांड़ग मैं कश्मीरी और हुआ एक मास्क तो कोई भी लगा सकता लेकिन पूरे हिंदुस्तान को मास्क लगाना बड़ा मुस्किल है मैंने online पुडाता डवल एच्चो की वब साइट पर मैं क्यों समझा रहा हूं तुमको क्यों समझा रहा हूं पागल हूं मैं भूसा भरा-पड़ा है मेरे दिमाग झाल झाल